Hello everyone, welcome to Ssc Scholars. Guys, आज का ये सेशन Airforce Y Group के सभी एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको Airforce Y Group के लिए मैथमेटिक्स के कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूं जहां से आपके क्वेश्चंस डेफिनेटली बनते हैं। यानी अगर आप सिर्फ इन टॉपिक्स को भी पढ़कर जाएंगे तब भी आप काफ़ी अच्छा स्कोर जो है कर पाएंगे। एंड गाइज, मेरा ऐसा मानना है कि Airforce Y Group के जो मोस्टली एस्पिरेंट्स हैं उनका मैथमेटिक्स पोर्शन थोड़ा सा वीक होता है। सो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपका मैथमेटिक्स कैसा है एंड 10+2 में आपके पास मैथमेटिक्स था या नहीं। एंड अगर आपका मैथमेटिक्स वीक है, मैथमेटिक्स इकलौता ऐसा कारण है जिसकी वजह से आपका सिलेक्शन रुका हुआ है, तो अब आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको एटलीस्ट वाई ग्रुप के अंदर तो सिलेक्शन दिलवा कर रहूँगा, चाहे आपका मैथमेटिक्स कितना भी वीक है। सो, आपको कुछ मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूं, उनको आप अच्छे से करके चले जाइए, वाई ग्रुप के अंदर आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। ये हैं आपके कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैथमेटिक्स के अंदर जो आपको पढ़ने हैं। अगर आप एक वीक स्टूडेंट हैं तो आप सिर्फ इनको पढ़कर जाइए, आप अच्छा जो है मार्क्स ले आएंगे। एंड अगर आपका मैथमेटिक्स अच्छा है, आप एक एवरेज स्टूडेंट हैं या फिर अबव एवरेज स्टूडेंट हैं, तो आप सभी चैप्टर्स को पढ़ें, बट इन चैप्टर्स पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दें। अब बात ये आती है इन चैप्टर से किस लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है एवरेज। एवरेज के अंदर आपको क्वेश्चंस आने चाहिए। एवरेज के अंदर किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, देखिए एवरेज के अंदर आपका आएगा कि मान लीजिए एक पर्सन है वो ए से बी पॉइंट पर जाता है कुछ स्पीड से, फिर बी पॉइंट से ए पॉइंट पर आता है वापस कुछ अलग स्पीड से, तो बताइए उसकी एवरेज स्पीड क्या हुई। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। ज़्यादा लेवल इसका हार्ड बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि देखिए ये एग्जाम जो है I think specially उन स्टूडेंट्स के लिए बना है जिनका मैथमेटिक्स थोड़ा सा वीक है। तो यहाँ पर आपका मैथमेटिक्स कोई भी ट्रिकी चीज़, कोई भी कॉम्प्लेक्स यहाँ पर टॉपिक्स नहीं पूछे जाते, बहुत ही सिंपल आपके up to eighth and tenth standard के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, उसके बाद में LCM and HCF. LCM HCF में एक फॉर्मूला है कि LCM into HCF is equal to first number into second number. तो इससे फॉर्मूले से रिलेटेड आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी आप प्रैक्टिस करके जाइए, वहां से क्वेश्चन जरूर आएगा। Then आता है परसेंटेज। परसेंटेज आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, क्योंकि परसेंटेज अगर आपको आ गया तो इससे आप तीन चैप्टर्स पढ़ पाएंगे जो कि आपकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे रेशियो एंड प्रोपोर्शन परसेंटेज से रिलेटेड है, प्रॉफिट एंड लॉस परसेंटेज से रिलेटेड है। अब एक चीज़ ध्यान रखिए, पर, ये आपका परसेंटेज से जो रिलेटेड टॉपिक्स हैं इनमें क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा हार्ड लेवल तक भी पहुंच जाते हैं, बट आपको वो नहीं पढ़ने। अगर आप Airforce Y Group की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपको लेवल जो है मीडियम रखना है, ज़्यादा हार्ड लेवल पर नहीं जाना। Then आता है टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड, काफ़ी अच्छा टॉपिक है एंड काफ़ी ज़्यादा बार देखा गया है कि यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ से मैं कहूँगा कि आप स्पेशली रेल वाले क्वेश्चंस कीजिए, रेल एंड प्लेटफॉर्म, यानी कि एक रेल है वो इतने लंबे प्लेटफॉर्म से गुजरती है तो बताइए कि उसकी स्पीड क्या है या फिर डिस्टेंस क्या है, क्या उसकी जो है लेंथ है कंप्लीट। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए। प्लेटफॉर्म पे कोई बंदा खड़ा है और उसको जो है रेल जो है वो क्रॉस करती है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको आने चाहिए। देन आता है ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री से सिंपल क्वेश्चंस आते हैं एंड बिलीव मी अगर आप ये टेबल करके जाते हैं, ठीक है, अगर आपको ये टेबल जो है लर्न है, याद है, समझ आ रही है, तो आप ट्रिग्नोमेट्री का एक एक क्वेश्चन सोल्व कर देंगे, क्योंकि बेसिकली वहां पर होता ही है आपको जो है यहाँ पर एक तरीके से मैं बोलूँ जो एंगल्स की वैल्यू है वो डिग्रीज की वैल्यू सिर्फ पुट करनी है और आपका आंसर आ जाएगा। देन आपका लास्ट आता है सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन ज़्यादा हार्ड नहीं आएगा, बहुत ही इजी लेवल का सिंप्लीफिकेशन आएगा। अगर आपको बोर्ड मास वगैरह आता है आप इजीली उसको सोल्व कर पाएंगे। सो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, आप सिर्फ इनको कर लीजिए, वाई ग्रुप के अंदर आपका सिलेक्शन जो है गारंटीड है। सो आज के सेशन में इतने रखते हैं। Thank you.